हेलो एवरीवन, जय हिंद दोस्तों। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आप क्लास 12th में हैं, अगर आप defence फोर्सेस में जाना चाहते हैं, अगर आपका एम है कि आप देश की सिक्योरिटी फोर्सेस में जाना चाहते हैं, और अगर आप क्लास 12th में मैथ्स लिए हुए हैं या फिर आप नॉन मैथ्स वाले स्टूडेंट हैं, ये सब स्टूडेंट्स के लिए आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं National Defence Academy NDA के बारे में। यूपीएससी इस एग्जाम को कंडक्ट कराता है और इसी के हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और सारी डिटेल्स आपको देने वाले हैं आज के इस वीडियो में। पूरा एंड तक वीडियो जरूर देखें, eligibility criteria, age limit, qualification, सारी चीजें ध्यान से देखें, ठीक है। आइए शुरू करते हैं। ये है आपका ड्रीम, सामने आपका ड्रीम दिख रहा है NDA National Defence Academy, उसकी तस्वीर जो आपका ड्रीम हो सकता है, आप यहां जाने की सोच रहे होंगे इस समय। इसी के बारे में आज बात करने जा रहे हैं। NDA Exam साल में दो बार होता है, फर्स्ट टाइम अप्रैल के महीने में होता है और सेकंड सितंबर के महीने में। साल में दो बार NDA का एग्जाम होता है और इस एग्जाम को कंडक्ट कराती है UPSC, Union Public Service Commission. आइए इसके बारे में जानते हैं, इसकी जर्नी क्या है, कहां से कहां तक आपको पहुंचना है, starting from beginning to end. आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका जो होता है that is written exam. After written exam there is SSB interview and then after SSB there is medical checkup and then merit, merit list, final merit list. This is the journey from starting to end. This is the whole journey of your becoming officer, right? Now we are going to discuss what eligibility criteria you require to go for the NDA exam. Eligibility criteria requires your only 12th. If you are in 12th, you are appearing in 12th or you are passed and your age limit is between 16 and half to 19 and half. अगर आपकी एज लिमिट साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल तक है, आप क्लास 12th में हैं या फिर 12th पास आउट कर चुके हैं, तो आप NDA का एग्जाम दे सकते हैं। यूपीएससी इस एग्जाम को कंडक्ट कराता है, NDA Exam को, और इसके एग्जाम पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो मेजरली दो एग्जाम होते हैं इसमें। First paper is that is of mathematics and second paper is general ability test GAT. Maths के पेपर की बात करूं अगर मैं, 300 मार्क्स का मैथ्स का पेपर होता है जिसमें 120 क्वेश्चंस आते हैं, पर क्वेश्चन 2.5 मार्क्स आपको मिलता है और एक गलत क्वेश्चन पे 0.83 मार्क्स आपके कट जाते हैं। जीएटी पेपर की बात करूं, टोटल 150 क्वेश्चन आते हैं, पर क्वेश्चन आपको 4 मार्क्स मिलते हैं सही क्वेश्चन पे, टोटल 600 मार्क्स का पेपर होता है और एक गलत क्वेश्चन पे 1/4 निगेटिव मार्किंग आपको मिलती है यहाँ पे, ठीक है। This is the whole pattern of examination. Total 900 marks का आपका पेपर होता है, रिटन एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूं। इसके बाद का जो प्रोसीजर है दैट इज एसएसबी, उसके बारे में हम डिटेल में किसी और वीडियो में बात करेंगे, ठीक है, जिसमें होल एसएसबी प्रोसीजर आपको बताएंगे। तो अगर इस समय आप क्लास 12th में हैं और बहुत जल्दी आप एक ऑफिसर बनना चाहते हैं तो आप NDA Exam को दे सकते हैं। एज लिमिट बहुत ज्यादा नेसेसरी है। अगर मैं प्रिसाइज एज लिमिट बताऊं NDA सेकंड एग्जामिनेशन के लिए, दैट इज 2006 से 1 जनवरी 2006 से लेकर के अगर 2009 के बीच में आपकी डेट ऑफ बर्थ है तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं, राइट। अगर आप 2005 में हैं तो आपकी समझ लीजिए कि आपकी ओवर हो चुका है, एज लिमिट आपकी ओवर हो चुकी है, आप एयरफोर्स एक्स वाई वगैरह दे सकते हैं, लेकिन NDA Exam की आपकी एज ओवर हो चुकी है, राइट। आइए थोड़ा आगे बढ़ते हैं। ये है हमारा एग्जाम पैटर्न जो अभी मैंने डिस्कस किया। मैथ्स का 300 मार्क्स का पेपर, जीएटी का 600 मार्क्स का पेपर, टाइमिंग ढाई ढाई घंटे आपको मिलती है, 2.5 आवर्स मिलती है, ठीक है। आइए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। व्हाट इज एग्जाम एलिजिबिलिटी? पहले ही बताया साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस साल एग्जाम की एलिजिबिलिटी है, ये आपकी एज एलिजिबिलिटी है साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस। अब इसमें कुछ स्पेशल क्वालिफिकेशन जो जुड़ा हुआ है दैट इज अगर आप आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप सिर्फ 12th में हो, किसी भी बैकग्राउंड से हो, आप मैथ बैकग्राउंड से हो या आप आर्ट्स बैकग्राउंड से हो, कॉमर्स बैकग्राउंड से हो, मैटर नहीं करेगा, सिर्फ आप क्लास 12th में हो या पास आउट हो चुके हैं। लेकिन अगर आप स्पेशली एयरफोर्स या नेवल विंग्स में जाना चाहते हैं तो फिजिक्स और मैथमेटिक्स उसमें कंपलसरी होता है आपके 12th में, इसलिए वाले बच्चे उसमें जा सकते हैं। अदरवाइज जो नॉन साइंस बैकग्राउंड के हैं वो सिर्फ आर्मी विंग में जा सकते हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आपको क्लियर हो गया होगा कि क्या मैं एलिजिबल हूं या नहीं हूं। थोड़ा आगे बात करते हैं। ये तो सबको पता है, अनमैरिड मेल एंड फीमेल। अब फीमेल्स भी दे सकती हैं, पहले ऐसा नहीं था, अब मेल और फीमेल दोनों ही दे सकते हैं NDA Exam को, और सेम सेम पैटर्न है दोनों के लिए, ठीक है। आइए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं क्वालिफिकेशन क्या है। सेम चीज है, क्वालिफिकेशन कुछ और नहीं है। 12th में आप अपीयरिंग हो या फिर आप 12th पास आउट कर चुके हो, दैट इज द ओनली क्वालिफिकेशन। बाकी कुछ अलग से क्वालिफिकेशन है, जैसे क्या दिया है, person originally Indian who has migrated from Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African countries of Kenya, Uganda, United Republic of Tanzania, Zambia, Malawi and so on so on. तो अगर इन कंट्री से कोई माइग्रेट करके आया है तो वो भी दे सकता है, सिटीजन ऑफ इंडिया है या माइग्रेट करके आके अब भारत का सिटीजन हो चुका है तो वो भी एग्जाम दे सकता है। ये स्पेशल है एलिजिबिलिटी। वैसे जनरली जो इंडिया में पैदा हुए हैं, इंडिया में ही रहे हैं, उनके लिए ये नहीं है, जो बाहर कंट्री से माइग्रेट होके लिए आए हैं उनके लिए, ठीक है। आइए थोड़ा आगे बात करते हैं।
एसएसबी इंटरव्यू की बात करते हैं। NDA Exam की सबसे खास बात यही है, इसमें written exam सिर्फ एक हर्डल की तरह है। जो बच्चे सोचते हैं कि यही सब कुछ है, अगर रिटन निकल गया तो हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होता है। मेन हर्डल इसका जो है दैट इज एसएसबी इंटरव्यू, जहां पर एक्चुअली चेक किया जाता है कि आपके अंदर ऑफिसर्स लाइक क्वालिटीज है कि नहीं है। अगर वो इंटरव्यू की बात करें तो 5 डे का पूरा इंटरव्यू का प्रोसीजर होता है। अगर आप written exam क्वालिफाई कर लेते हैं, इसमें 3 मेजर टेस्ट होते हैं। पहले दिन तो स्क्रीनिंग हो जाएगी, उसकी बात बाद में करेंगे। उसके अंदर है साइकोलॉजी टेस्ट है, पर्सनल इंटरव्यू है और जीटीओ टास्क है। तो ये 3 टास्क होते हैं जिसमें साइकोलॉजी written test होता है, पर्सनल इंटरव्यू आपका होता है, 1 बाई 1 इंटरव्यू होगा, उसके बाद ग्रुप टास्क होंगे, ग्रुप में आपसे कुछ एक्टिविटीज कराएंगे। इस पे हम पूरा एनालिसिस करके अच्छे से वीडियो बनाएंगे, एसएसबी के पूरे प्रोसीजर को आपको समझाएंगे, ठीक है, कि साइकोलॉजी में क्या होता है, टैट क्या है, वैट क्या है, एसआरटी क्या है, एसडीटी क्या है, ये सब समझाएंगे किसी और वीडियो में, ठीक है। तो अभी हम सिर्फ written exam की बात कर रहे हैं, क्वालिफिकेशन डिटेल्स की बात कर रहे हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट जनरल डाउट्स क्या है। कुछ बच्चे बहुत सारे डाउट्स में रहते हैं, सर मैं ये एग्जाम दे पाऊंगा कि नहीं दे पाऊंगा। तो देखिए क्या-क्या डाउट्स हो सकते हैं, जैसे what is the minimum qualification to be eligible for the NDA examination. Minimum qualification यही है कि अगर आप अपीयरिंग हैं या पास हो चुके हैं तो आप इस एग्जाम को दे सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे बच्चों का डाउट होता है कि सर 12th क्लास में है, क्या NDA में अपीयर हो सकते हैं? बिल्कुल आप NDA में अपीयर हो सकते हैं। आइए देखते हैं what is the maximum number of times a candidate can take the NDA examination. वही सेम क्वेश्चन है, साढ़े सोलह से साढ़े उन्नीस के बीच में आपकी अगर एज है आप एग्जाम को दे सकते हैं। बशर्ते एक चीज ध्यान में रखनी होगी, इट इज गिवन कि 19 and half years, but actually में आपको फॉर्म भरने की जो एज है वो 18 एंड हाफ ईयर्स है। एक साल आपको पूरे प्रोसीजर में लग जाएगा, तो मतलब आप साढ़े अट्ठारह साल तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। लाइक इसी बार की बात करें जो NDA 2 होने वाला है सितंबर में, उसमें 1 जनवरी 2006 के बाद वाले स्टूडेंट्स भर सकते हैं, उससे पहले वाले नहीं भर सकते हैं। तो फॉर्म भरने की एज मैं बताऊं तो साढ़े अट्ठारह साल, एकेडमी पहुंचने की वो साढ़े उन्नीस साल, ठीक है। उससे ऊपर थोड़ी बहुत एज रिलैक्सेशन दी रहती है, इसके आप नोटिफिकेशन पढ़ेंगे तो एज रिलैक्सेशन अदर अदर एरियाज के लोगों को दी जाती है। जैसे नॉर्थ ईस्ट से कोई है तो उसके लिए हाइट में भी रिलैक्सेशन होगा, वेट में भी रिलैक्सेशन होगा, क्योंकि उनकी एवरेज हाइट छोटी होती है, इस वजह से। आइए आगे डिस्कस करते हैं। Are the candidates appearing in class 12th eligible for the NDA exam? The very same question जो मैंने अभी बताया। हाँ भाई, आप लोग एलिजिबल हैं, दीजिए और दिल से दीजिए NDA Exam, पूरा पढ़ के दीजिए, अच्छे से दीजिए। 12th वालों का ज्यादा चांस होता है रिटर्न निकालने का as compare to pass out, क्योंकि आपकी रेगुलरिटी कंटिन्यू बनी रहती है।
आगे बात करते हैं, what is the perfect time to start the preparation for NDA। मैंने पहले ही बताया, NDA की प्रिपरेशन अगर आप करना चाहते हैं आप क्लास 11th क्लास 12th से स्टार्ट कर सकते हैं, फाउंडेशन बैच के साथ स्टार्ट कर सकते हैं, जिसमें आप NDA प्लस योर बोर्ड्स दोनों कर सकते हैं। और ये करने का आपका फायदा ये होगा कि आप 12th में जैसे ही जाएंगे आप अपीयर करेंगे और फुल प्रिपरेशन के साथ अपीयर करेंगे, ठीक है। आइए आगे बात करते हैं थोड़ा सा और। These are the selections that we have made in the previous year, ठीक है। तो ये सारे सिलेक्शंस हैं, इनमें से आप भी हो सकते हैं, you can be the next one here. और ये एयरफोर्स, सीडीएस, एफकैट सबके सिलेक्शंस हैं जो हमारी कोचिंग से हुए हैं। तो हम चाहते हैं कि आप अपनी NDA की प्रिपरेशन आज से स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि टाइम बहुत कम बचा है। अब आने वाले 2-3 महीने ही बस बचे हैं, क्योंकि सितंबर में ही NDA सेकंड का एग्जाम है। अगर आप इस तैयारी में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं तो दिए गए कॉन्टैक्ट पे हमसे इन्फॉर्म करिए हमको, और हमारे साथ आप मिलके NDA की तैयारी करिए। हम और हमारी टीम और आप मिलके आपका सिलेक्शन देंगे, ठीक है। This is the end of this video. हम इसमें यहीं तक रखेंगे। एसएसबी के लिए हम कुछ सेपरेट वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तब तक के लिए मिलते हैं, टाटा, गुड बाय, जय हिंद दोस्तों।